Hello friend, मैं नीतीश कुमार आप सभी का स्वागत करते हैं Study link में। तो आज हम लोग पार्ट थ्री अम्ल क्षार से रिलेटेड ये पार्ट थ्री है क्वेश्चन आंसर का। तो आप अगर पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखें और सबसे पहले आप थ्योरी पार्ट को देखिएगा, उसके बाद इसको देखिएगा। सिर्फ आपको क्या करना कि हमारे साथ जुड़कर डेली वीडियो को देखना है, आपको रिवीजन भी हम ही करा देंगे सारा कुछ। आपको मतलब करना क्या है कि आपको सिर्फ रेगुलर वीडियो को देखना है। शुरू के लास्ट जो तीन से चार मिनट रहेगा वो रिवीजन पार्ट रहेगा, तो आपको हम रिवीजन भी करा देंगे। मतलब जो भी आपको पीछे पढ़ा है आपको डेली रिवीजन करा देंगे। कोई भी टॉपिक से एक टॉपिक लेंगे, तीन से चार मिनट आपको शुरू में रिवीजन कराएंगे, जो लगातार दस से पंद्रह दिन कराएंगे, मतलब आपको याद करवा देना है। तो आपको सिर्फ क्या करना है कि हमारे साथ जुड़े रहना है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। और चैनल पे नए होंगे तो आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों पास इसे शेयर कर दीजिएगा। जो भी आपका फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप होगा वहाँ आप इसे शेयर कर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो, अगर नहीं लगता है तो आप अनलाइक भी कर सकते हैं। और वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करें और कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो आज का मोटिवेशनल है, बदल जाओ वक्त के साथ या वक्त बदलना सीखो। बदल जाओ वक्त के साथ या वक्त बदलना सीखो, मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो। ये आप ये बहाना कभी मत बनाइए, जो भी मजबूरी है या जो भी आपके पास है, आप ये मत कहिए कि मेरे पास ये नहीं है तो वो नहीं है, ये नहीं करना। जो है उसमें हम क्या कर सकते हैं उसके बारे में सोचिए, जो नहीं है उसके बारे में क्या सोचना है। जो आपके पास है उसके बारे में सोचिए और उससे आप क्या क्या कर सकते हैं उतना ही से। ये नहीं कि ये नहीं है तो वो नहीं है, ये सब बहाना मत बनाइए। आप हर हाल में जो भी मुसीबत आता है उससे निपटना सीखिए और आगे बढ़िए। तो चलिए हम लोग वीडियो को सीधा शुरू करते हैं, प्रश्न पे चलते हैं सीधा। आज का जो प्रश्न है, बर्फ को पिघलाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये आपको पिछला वीडियो में भी बताए थे, नमक। आपको हम बताए थे कि मान लीजिए अशुद्धि, जैसे में हम बर्फ में मिला रहे हैं तो नमक क्या रहेगा, अशुद्धि रहेगा, उसमें मिलाएंगे तो नमक या अशुद्धि रहेगा। तो क्या होता है कि जैसे ही अशुद्धि मिलाएंगे किसी चीज़ में तो उसका गलनांक घटता। जो भी बताएंगे सीधा सीधा एग्जाम में पूछेगा, एकदम छपेगा पेपर में। इस सब जो भी प्रश्न आपको हम करा देते हैं, क्या करना है, रट जाना। और रटना इसमें कुछ भी नहीं है, आपको हम सारा कॉन्सेप्ट बता देंगे और आपको सारा थ्योरी पर बता दिया गया है। तो आप शुरू से सिर्फ क्या करना है कि आपको डेली वीडियो को रेगुलर देखना और जुड़े रहना, आपको सारा कुछ याद हो जाएगा और रिवीजन भी होते रहेगा, आपको कुछ भी टेंशन नहीं लेना। और जो भी हम आपको थ्योरी बताया वहाँ से आप नोट कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। तो बर्फ जैसे मैं कहने का मतलब अशुद्धि, अशुद्धि मिलाने से गलनांक घटता, गलनांक घटता कहने का मतलब जल्दी टूटेगा बॉन्ड। जैसे मान लीजिए कि हम किसी चीज़ में अशुद्धि मिला लेते हैं, जैसे मैं सीमेंट बना रहा तो सीमेंट में क्या हो गया, अशुद्धि मिला दिया। अशुद्धि कहने का मतलब क्या है, अशुद्धि कहने का मतलब है कि कीड़ा काड़ा कुचड़ा जो भी हो गया, जैसे में कचरा ये सब हो गया ना, कूड़ा कचरा, तो उसको हम अगर मिला देते हैं सीमेंट में तो क्या होता है, जल्दी जाएगा ना, बॉन्ड को जल्दी तोड़ देगा। तो ऐसा ही कहने का मतलब है कि जिसमें हम अशुद्धि मिलाएंगे तो आप याद रहे, अशुद्धि मिलाने से गलनांक घटता और क्वथनांक बढ़ता। क्वथनांक कहने का मतलब कि क्वथनांक का मतलब होता है खोलना, क्वथनांक का मतलब होता है खोलना। तो जैसे मैं अशुद्धि मिला लिए, मान लीजिए कि आप पानी लीजिए, पानी में डाल दीजिए बालू, तो या आप कचरा वाला जो पानी रहता है, जो भी नाला का पानी है उसको लीजिए, उसको गर्म करिए, और जो पानी है ऐसे उसको गर्म करिए। जो नाला का पानी रहेगा उसमें है अशुद्धि मिला हुआ, तो उसको गर्म होने में क्या लगेगा, टाइम लगेगा, क्योंकि पानी के साथ साथ अशुद्धि को भी क्या करना पड़ेगा, मतलब गर्म करता है ना, खोलेगा। क्वथनांक का मतलब होता है खोलना, कितना डिग्री पे खोल रहा है। तो जैसे मान लीजिए हम लोग पानी लिए, तो पानी को अगर खिलाएंगे 100 डिग्री पे अगर पानी खोलता है, तो जिसमें अशुद्धि मिला रहेगा वो 120 डिग्री पर खोलना शुरू करेगा। तो यही हो गया क्या, अशुद्धि मिलाने से क्वथनांक बढ़ता और गलनांक घटता। गलनांक मतलब बॉन्ड जल्दी तोड़ देगा, मतलब गल के जल्दी टूट जाएगा, अलग हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न पर चलते हैं। एक अम्ल और क्षार के बीच अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप क्या उत्पन्न होता है? जब से हम इस चैप्टर को स्टार्ट किए तब से हम आपको बताते रहे, जब भी अम्ल और क्षार, अम्ल प्लस क्षार, जब अम्ल प्लस क्षार अभिक्रिया करेगा, मान लीजिए अम्ल प्लस क्षार अभिक्रिया करता है, तो इसके पश्चात हमें क्या मिलेगा, जब ये अभिक्रिया करेगा तो मिलेगा लवण और साथ में जल, और इस अभिक्रिया को बोलते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। सीधा सीधा आपसे एग्जाम में पूछेगा कि उदासीनीकरण अभिक्रिया है, जब अम्ल क्षार से अभिक्रिया करता तो इसको हम क्या बोलते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया, आपको याद रखना। और अम्ल क्षार अभिक्रिया करता तो इसको पहचान क्या बनता है, लवण और जल। जो भी हम आपको बता रहे हैं सारा आपसे प्रश्न पूछेगा, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, जब एक एसिड धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है, एक एसिड मतलब अम्ल धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है तो उत्पाद के रूप में डॉट और डॉट प्राप्त होता है। जब एसिड धातु के साथ ऑक्साइड मतलब जब एसिड हो गया अम्ल, अम्ल अम्ल क्या करेगा, जब धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है अम्ल तो क्या बनाता है, अम्ल जब धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया बनाएगा तो अभी हम आपको बताया कि लवण और जल प्राप्त होता है अम्ल और जब क्षार अभिक्रिया करता है, लवण और जल प्राप्त होता है अम्ल और क्षार अभिक्रिया करता है, तो यहाँ भी बस वही है कि एसिड जब धातु ऑक्साइड से अभिक्रिया करता है, कहने का मतलब अम्ल बराबर क्षार ही बोल रहा है, अम्ल प्लस क्षार ही बोल रहा है अभिक्रिया करने के लिए। नहीं समझ में आया होगा आपको, हम बताए थे धातु के ऑक्साइड, अधातु के ऑक्साइड और विधर्मी ऑक्साइड। धातु के ऑक्साइड कहने का मतलब है, आइए हम आपको थोड़ा यहाँ रिवाइज करा देते हैं। धातु के ऑक्साइड, धातु के ऑक्साइड लिख लीजिएगा और अधातु के ऑक्साइड। सीधा सीधा आपसे प्रश्न पूछेगा कि धातु के ऑक्साइड होते हैं अम्लीय, क्षारीय, इस तरह से प्रश्न आपसे पूछेगा। तो अधातु के ऑक्साइड होगा क्षारीय, सॉरी धातु के ऑक्साइड क्षारीय और अधातु के ऑक्साइड अम्लीय। तो इसको याद कैसे रखना, याद रखना धातु, देखिए अधातु इसमें आ लगा है, अधातु अम्लीय, अधातु अम्लीय, अधातु के ऑक्साइड अम्लीय, अधातु के ऑक्साइड अम्लीय और एक बच गया धातु, धातु का ऑक्साइड क्षारीय। तो अब आपको मैं यहाँ बताया कि एसिड कोमा धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कराना, तो धातु के ऑक्साइड होता है क्षारीय और कराना किसके साथ अभिक्रिया, अम्ल के साथ, तो अम्ल प्लस क्षार हो गया। इसका कहने का मतलब है, या इनडायरेक्ट बात कर रहा है कि जब एक एसिड धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है, कहने का मतलब क्षारीय, तो धातु के ऑक्साइड क्षारीय, तो अम्ल जब क्षार अभिक्रिया करता है तो क्या बनाता है, लवण और जल ही तो बनाता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, लवण और जल। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ये नाइन्थ टेंथ क्लास में बहुत ज़्यादा इस रिएक्शन है, आपको याद करना पड़ेगा, तो आपको याद नहीं करना है, कॉन्सेप्ट को आपको सिर्फ समझना है। एक आपको याद रखना है कि जब अम्ल क्षार अभिक्रिया करता है तो आपको मालूम है कि क्या होता है उदासीन। उदासीन कहने का मतलब क्या हो जाएगा, उदासीनीकरण अभिक्रिया। जैसे मान लिया आपको मार दिया बिच्छू, बिच्छू मारता है तो उसमें क्या रहता है, फॉर्मिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल बोले तो अम्ल। जब अम्ल रहता है तो हम उस पर क्या करते हैं कि क्षार डालते हैं, तो क्षार जैसे ही देंगे तो उदासीन कर देगा, तो उदासीन कहने का मतलब क्या हो गया, ठीक हो गया। तो जब अम्ल क्षार से अभिक्रिया करेगा तो बनेगा उदासीन, उदासीन बोले तो लवण और बनेगा जल, इसी को हम बोलते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया या इंग्लिश बोले तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। टोटल अभिक्रिया आपको पढ़ा दिया गया, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ एक और इंपॉर्टेंट पूछता है इसमें से उभयधर्मी ऑक्साइड। उभय जब भी हम आपको इससे रिलेटेड आता है सभी हम आपको रिवीजन करा देते हैं, इसे सभी आपको पढ़ा दिया गया है उभयधर्मी ऑक्साइड। उभयधर्मी ऑक्साइड में आपको याद रखना है H two O two, L two O three. इससे चौदह से पंद्रह प्रश्न सिर्फ ग्रुप डी में पूछा। अगर आप ग्रुप डी के एग्जाम दे रहे हैं, कंपटीशन के एग्जाम आप दे रहे हैं, नाइन टेंथ के लिए तो है ही, इस नाइन टेंथ के इतना से ज़्यादा पढ़ना ही नहीं। अगर आप किसी भी एग्जाम खासकर ग्रुप डी के एग्जाम दे रहे हैं तो इससे रिलेटेड चौदह से पंद्रह प्रश्न पूछा। अगर आप प्रीवियस ईयर प्रश्नों को देखिएगा, यहाँ पढ़ने के बाद सारा सोल्व क्वेश्चन करने के बाद आप प्रीवियस ईयर प्रश्न बनाते हैं तो आपसे प्रश्न नहीं छूटेगा। A L two O three, P B O two, Z N O. आपको याद रखना कि उभयधर्मी ऑक्साइड कौन कौन है, इतना ही आपको याद रखना, बस इतना से ही चौदह से पंद्रह प्रश्न पूछेगा। तो H two O two, L two O three, P B O two, Z N O, हम इसको बार बार रिवीजन कराते रहेंगे, आपको मतलब याद करवा देंगे।
अगला प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। अगला कि साधारण नमक के विलयन के निम्न निर्माण के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड डॉट डॉट के साथ अभिक्रिया करता है। जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बोले तो NaOH ये किसके साथ अभिक्रिया करता है, तो HCl के साथ, यानी ये हो गया क्षार और ये हो गया अम्ल। तो हम इसको बताए थे NaOH है जो क्या है, परवल अम्ल, सॉरी यहाँ पे परवल अम्ल नहीं है, NaOH क्षार है तो क्षार होगा, तो ये हो जाएगा परवल, हम सिर्फ लिख देते हैं परवल क्षार, यानी प से समझ जाइए परवल, और यहाँ लिख देते हैं परवल अम्ल, यानी परमल परवल क्षार। परवल बोले तो एक होता परवल क्षार, एक होता दुर्बल क्षार। परवल मतलब जो H प्लस तेजी से दे वो परवल अम्ल, जो OH माइनस तेजी से दे उसको हम बोलेंगे परवल क्षार। थ्योरी पार्ट आप जरूर देखिएगा। परवल क्षार कहने का मतलब हो गया, और जब परवल क्षार और जब परवल अम्ल अभिक्रिया करते हैं तो क्या निर्माण करते हैं, लवण यानी साधारण नमक, साधारण नमक का निर्माण करते हैं। तो आप इसको भी एक याद रखिए, क्योंकि ये भी पूछ देता है कि नमक का निर्माण होता है जब परवल क्षार और परवल अम्ल अभिक्रिया करते हैं, या तो लिखेगा परवल अम्ल प्लस परवल क्षार, मतलब कोई भी आगे पीछे लिख सकता है। तो इसमें लिख रहा है साधारण नमक के विलयन के निर्माण के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड डॉट डॉट के साथ अभिक्रिया करते हैं, HCl बोले तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, एक लवण का उदाहरण निम्न में से कौन सा है? <clears throat> लवण का उदाहरण जिसके जलीय विलयन का पीएच मान सेवन होता है, सेवन से कम होता है। सेवन से कम कहने के बाद एक लवण का उदाहरण बताना है जिसका जलीय विलयन कितना होता है, पीएच मान सेवन से कम। सेवन से कम कहने का मतलब हो गया अम्लीय। हम आपको बताए थे ये मान लीजिए कि क्या हो गया सेवन, सेवन बोले तो पैरामीटर है और बीच में मान लीजिए यहाँ आया सेवन, ये पूरा है, हम वन से यहाँ करें तो मान लीजिए बीच में यहाँ सेवन है, तो सेवन जिसका पीएच मान रहता है वो हो जाएगा उदासीन, उदासीन, और इससे कम वाला हो जाएगा अम्लीय, और इससे अधिक वाला क्षारीय। जैसे जैसे सेवन से हम लोग नीचे जाएंगे अम्लीयता बढ़ेगा, और जैसे जैसे ऊपर जाएंगे क्षारीयता बढ़ेगा, और बीच में क्या होता है उदासीन। तो ये आप देखिएगा बोल रहा है कि उस लवण का उदाहरण निम्न में से कौन सा है जिसके जलीय विलयन का पीएच मान सेवन से कम है। सेवन से कम कहने का मतलब अम्लीय है, तो सोडियम क्लोराइड होता है लवण, तो सोडियम क्लोराइड उदासीन होता है, उदासीन के अंदर salt है तो salt है तो होगा नहीं, ऑप्शन नंबर एक गया घरे। सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट बोले तो क्या हो गया N A two C O three, N O two C O three, तो ये भी क्या होता है अम्लीय नहीं होता है, तो ये भी नहीं होगा। अगला सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट भी अम्लीय नहीं होता, जो सोडियम बाइकार्बोनेट है ये भी अम्लीय नहीं होता, तो ये भी गया घर है। अगला है अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड तो हम आपको लिखाए थे N H four C L, N H four C L ये क्या है? अम्लीय है। अम्लीय है कहने का मतलब सात से कम, तो अम्लीय हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसको आप जरूर याद रखें, एन एच फोर सी एल बहुत ज़्यादा पूछता है, क्या है? अम्लीय है, सीधा आपसे एग्जाम में पूछेगा। सोडियम बाइकार्बोनेट बोले तो खाने वाला सोडा, आप इसको याद रखिएगा। जिसका सूत्र क्या होता है? N H C O three. सारा कुछ आपको पढ़ा दिया गया, सूत्र हो गया, जो भी इंपॉर्टेंट अभिक्रिया हो गया, जो भी जितना भी आपसे अभिक्रिया पूछेगा सारा पढ़ा दिया गया, सूत्र भी आपको पढ़ा दिया गया, और अम्ल क्षार से थ्योरी पार्ट भी आपको प्रोवाइड कर दिया गया, मतलब पढ़ा दिया गया टोटल। और इससे रिलेटेड पार्ट वन और पार्ट टू भी प्रोवाइड कर दिया गया। ये आपका पार्ट थ्री है। इससे संबंधित जो प्रश्न हम लोग आंसर कर रहे हैं, प्रश्न आंसर, ये कितना नंबर है? पार्ट नंबर थ्री है। धातुओं, धातुएं अम्लों के साथ अभिक्रिया द्वारा उत्पन्न करती है। जो धातु है अम्लों के साथ अभिक्रिया द्वारा उत्पन्न करती है, मतलब क्या उत्पन्न करता है? जब धातु अम्ल से अभिक्रिया करेगा, जब धातु अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो क्या उत्पन्न करेगा? जब हम आपको बताएं धातु अम्ल से अभिक्रिया करता है तो ये भी आपसे प्रश्न पूछेगा, जब धातु अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो कौन सा गैस निकलता है? हाइड्रोजन गैस। आपको याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन सा गैस निकलेगा, एच टू यानी हाइड्रोजन गैस निकलेगा। जब धातु अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो कौन सा गैस निकलेगा? Hydrogen gas. और ऑप्शन ए में लवण और क्लोरीन, तो क्लोरीन तो होगा नहीं, लवण और क्षार तो ये भी नहीं होगा, लवण और पानी तो कब बनता है? जब अम्ल क्षार से अभिक्रिया करता ते तो ये रिएक्शन बनता है। जब अम्ल क्षार से अभिक्रिया करता तो निर्माण क्या होता है? लवण और जल यानी पानी, तो भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि हाइड्रोजन गैस निकल यानी लवण और हाइड्रोजन का निर्माण करता है। जब कौन सा रिएक्शन आपको याद रखना, जब धातु अम्ल से अभिक्रिया करता है, जब धातु अम्ल से अभिक्रिया करता है तो क्या निर्माण करता है? लवण और हाइड्रोजन, मतलब हाइड्रोजन गैस निकलता है। ये भी प्रश्न पूछ लेता, तब इसको ध्यान में दीजिएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है एन ए सी एल एक लवण है जो बनता है। देखिए हम अभी आपको तुरंत बताएं कि एन ए सी एल का निर्माण कैसे होता है। जब परवल अम्ल, जब परवल क्षार से अभिक्रिया करता है, परवल कहने का मतलब तीव्र अम्ल, परवल बोले तो तीव्र अम्ल और परवल क्षार बोले तो तीव्र क्षार। जब अभिक्रिया करता है क्या निर्माण करता है? एन ए सी एल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि तीव्र अम्ल मंद क्षार, तो मंद क्षार नहीं है, दुर्बल क्षार नहीं रहता, परवल क्षार भाग लेता है। यहाँ ऑप्शन बी भी नहीं क्योंकि मंद है, और डी में भी मंद दे देते भी नहीं होता। यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीव्र अम्ल और तीव्र क्षार। अगला प्रश्न पे चलते हैं। खाने का नमक एन ए सी एल किससे बना होता है? जो भी प्रश्न है सीधा सीधा एग्जाम में छपेगा, एकदम रट जाना इसको, क्या करना, घोर के पी जाना है इसको, एकदम इंपॉर्टेंट प्रश्न है सभी।
ऑप्शन ए दे रहे हैं यहाँ की खाने का नमक बोले तो NaCl किससे बनना होता है? एक मजबूत अम्ल और एक मजबूत क्षार। प्रबल का मतलब ही होता है मजबूत, और प्रबल का मतलब होता है मजबूत, और दुर्बल का मतलब होता है कमजोर। तो प्रबल का मतलब मजबूत क्षार। तो अभिक्रिया कब करता है जब बनता है NaCl? जब अभिक्रिया करता है प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार तो क्या बनाता है NaCl। तो ये ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा, क्योंकि एक मजबूत अम्ल और एक मजबूत क्षार। तो इस पर टाइम देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको शुरू में ही बता दिए थे पूरा इसका। अगला कि खाने वाला सामान्य नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो सभी को मालूम है कि सोडियम क्लोराइड यानी NaCl, और सोडियम बाइकार्बोनेट बोले तो खाने वाला सोडा NaHCO3 important है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड बोले तो NaOH एक प्रकार क्या है क्षार है। अगला प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, लवणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? <clears throat> लवण के बारे में आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए द्वारा लवणों का पीएच मान वन होता। अच्छा, लवण का पीएच मान वन। अच्छा, हम लोग आगे पढ़ते, मान लीजिए ये नहीं आपको आता है, ऑप्शन जो दिया गया है वो मान लीजिए आपको उसके बारे में जानकारी नहीं है, तो क्या करना है, आगे बढ़ना है। लवण अम्ल और क्षार का संयोजन है और धातुओं के साथ तीव्रता से अभिक्रिया करते हैं। अच्छा, ये सही है। सी नंबर लवण को सबसे आम रूप साधारण नमक सोडियम हाइड्रोक्साइड और सल्फ्यूरिक अम्ल का संयोजन है। अभी आपको पता है सोडियम हाइड्रोक्साइड सल्फ्यूरिक अम्ल का संयोजन है, नहीं, यहाँ क्या होता है HCl। और लवण अम्ल और क्षार का संयोजन और धातुओं के साथ तीव्रता से अभिक्रिया करते हैं। लवण अम्ल और क्षार नहीं, ये भी रॉन्ग है। और ऑप्शन जो ए दिया है कि लवण का पीएच मान, लवण बोले तो उदासीन, उदासीन का पीएच मान होता है सेवन, तो ये भी तो सही नहीं होगा। तो लेकिन सही ऑप्शन आपको चुनना है जो डी में दिया है कि लवण उदासीनीकरण अभिक्रिया द्वारा अम्ल और क्षार का संयोजन से बनता है, ये सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न पे चलते हैं। <clears throat> निम्न में से निम्न में से कौन सा घोल इन सभी में सबसे अम्लीय है? निम्न में से कौन सा घोल इन सभी में सबसे अम्लीय है? तो सबसे अम्लीय कहने का मतलब निम्न में से कौन सा घोल सबसे अम्लीय है? अम्लीय मतलब हम आपको बताएं कि सेवन से जैसे जैसे नीचे जाएंगे अम्लीयता बढ़ेगा, और सेवन से अभी हम आपको यहाँ बताएं कि यहाँ सेवन से हम लोग नीचे जाएंगे तो अम्लीयता बढ़ेगा, और सेवन से ऊपर जाएंगे क्षारीयता बढ़ेगा, और बीच में क्या होता है उदासीन, जीरो सबसे ज़्यादा अम्लीय होगा, उसके बाद एक, उसके बाद दो। तो इस तरह से आपको याद रखना है और थ्योरी पार्ट आप जरूर जाकर देख लीजिएगा। तो प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा घोल इन सभी में सबसे अम्लीय है? पीएच मान ओ वाला, तो ऑप्शन नंबर ए ही तो सही हो जाएगा। अगर ए नहीं रहता तो वन वाला होता, वन नहीं रहता तो टू वाला होता, टू नहीं तो थ्री। जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे घटेगा अम्लीयता, जैसे जैसे नीचे आएंगे बढ़ेगा अम्लीयता। तो आप इसको ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, निष्क्रिय विलयन का पीएच मान होता है। निष्क्रिय विलयन का पीएच मान होता है, निष्क्रिय बोले तो उदासीन, उदासीन उदासीन बोले तो पीएच मान कितना होता है सेवन। सिंपल है, सिर्फ वर्ड का खेल है। तो निष्क्रिय विलयन का पीएच मान होता है सेवन, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा घोल क्षारीय है? निम्न में से कौन सा घोल क्षारीय है? तो हम आपको इसके बारे में सबसे पहले आपको कुछ इसके बारे में कॉन्सेप्ट बताना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट में आपको याद रखना है कि मान लीजिए H प्लस और पीएच निकालना है, ये दिया गया, तो अगर दिया गया टेन के पावर माइनस टू तो पीएच कितना हो जाएगा टू। अगर दिया गया है टेन के पावर माइनस थ्री तो पीएच हो जाएगा थ्री। अगर आप इसको पूरा डिटेल में सोल्व करिएगा तो एक प्लस पेज जाएगा, एक पेज से प्लस जाएगा, तो आपको उतना नहीं दिमाग लगाना है, आपको सिर्फ यहाँ क्या करना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। अगर टेन के पावर टू है तो पीएच मान कितना हो जाएगा टू। अगर आपको दे दिया कि एच प्लस यानी इसका मान हो गया टेन के पावर माइनस टू है तो पीएच आपको खोज रहा आपसे तो कितना हो जाएगा टू। अगर दस के पावर माइनस तीन दिया तो हो जाएगा थ्री। अगर मान लीजिए दे देता zero point three zero point zero zero one तो इसका पीएच मान कितना हो जाएगा चार। इसका कहने का मतलब है, इसको हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं दस के पावर माइनस चार। अरे यहाँ देखिए जितना जीरो है तो इसको हटाएंगे तो इसको यहाँ क्या हो जाएगा, ओ ये पॉइंट के बाद कितना पॉइंट के बाद हो जाएगा एक दो तीन चार, तो यानी एक बटा दस, दस के पावर हो जाएगा चार, तो इसको ऊपर जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो वही तो हो गया, बस इनडायरेक्ट में लिखा गया, तो आप इसको ध्यान में दीजिएगा। ये कितना हो जाएगा चार। अगर आपसे पूछता है, मान लीजिए देता आपसे ओ एच माइनस का मान दे दिया और आपसे पूछ दिया पी ओ एच, अगर देता दस के पावर माइनस तीन तो तीन हो जाएगा, बस वही करना, और यहाँ हो जाएगा टू, दस के पावर माइनस चार तो हो जाएगा चार, और बाकी पॉइंट में भी दे सकता है। तो आपको क्या करना है, पॉइंट में मान लीजिए आपसे पूछ दिया कि zero point zero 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 one है ओ एच माइनस का मान, तो पी ओ एच का मान कितना होगा। तो अगर पॉइंट हम लोग हटाएंगे तो पॉइंट के बाद जितना रहता है तो उतना हम लोग नीचे लिखते हैं जीरो, तो कितना हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच जीरो लिख दीजिएगा। और इसी को हम लोग क्या कर सकते हैं, पावर में भी तो कर सकते हैं, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं दस के पावर पाँच, और इसको हम ऊपर ले जाएंगे तो दस के पावर माइनस पाँच, इसका आंसर क्या हो जाएगा पाँच। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। आप एक और याद रखिएगा, P H plus P O H बराबर होता है चौदह। अगर मान लीजिए देता पी एच का मान सेवन है तो पी ओ एच का मान कितना होगा, तो पी ओ एच का मान हो जाएगा कितना, सेवन। अगर पी एच का मान सिक्स है तो पी ओ एच का मान कितना हो जाएगा, चौदह यहाँ लिखिएगा। पी एच का मान सिक्स है तो पी ओ एच का मान कितना हो जाएगा, एट। अगर पी एच का मान हो गया फाइव तो एच का मान कितना हो जाएगा, नौ। इस तरह से आपको याद रखना है। और एक फार्मूला है और जो आपको याद रखना है, H plus into O H minus बराबर दस के पावर माइनस चौदह। आपको इसको याद रखना। और इसको पी एच और ओ एच, पी एच और पी ओ एच के मान टोटल के बराबर कितना होता है, चौदह के बराबर। और H plus O H minus के बराबर कितना होता है, दस के पावर माइनस चौदह, या चार नहीं चौदह होगा, इसके बराबर होता है। तो आपको इतना ध्यान में रखना। तो आगे हम लोग चलते हैं, प्रश्न में चलते हैं। आप निम्न में से कौन सा घोल क्षारीय है? क्षारीय कहने का मतलब सेवन से अधिक वैल्यू, जिसका मान होगा सेवन से अधिक। H प्लस का मान क्या हो गया, H प्लस का मान हो गया H प्लस। क्षारीय कहने का मतलब H प्लस का मान मान लीजिए यहाँ दिया गया कि जो H प्लस का मान यहाँ अगर हम लोग इसको निकालते हैं तो कितना हो जाएगा, सेवन। इसको निकालेंगे तो हो जाएगा फोर, इसको निकालेंगे तो हो जाएगा सेवन, इसको निकालेंगे तो हो जाएगा सेवन। इसमें दिया गया है कि जो H प्लस का जो मान है सेवन से क्या, इसका कहने का मतलब है कि सेवन से कम, जो H प्लस का मान है सेवन से कम होगा उसको हम लोग क्षारीय बोलेंगे। अभी हम आपको बताया कि जिसका मान सेवन से कम होगा उसको हम अम्लीय बोलेंगे, और जो सेवन सेवन से अधिक होगा, जो सात से अधिक होगा उसको बोलेंगे क्षारीय। तो H प्लस का मान सेवन से कम होगा तो क्षारीय होगा या अम्लीय, अम्लीय होगा तो ऑप्शन होगा नहीं। ऑप्शन नंबर बी दे रहा कि H प्लस बराबर कितना है चार, तो इसका मान क्या होता है, कुछ भी नहीं होता है, इसका मान हो जाएगा अम्लीय। जब H प्लस का मान रहेगा चार तो क्या हो जाएगा, अम्लीय। अगला दे रहा है कि दस के पावर चार, तो यानी सात दिया गया कि H प्लस का मान सात से अधिक होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, H प्लस का मान सात से अधिक होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्षारीय। H प्लस का मान सात से अधिक होगा तो इसको क्या बोलेंगे, क्षारीय। और ऑप्शन डी में दिया गया है कि H प्लस का मान सात के बराबर होगा तो इसको बोलते हैं उदासीन। तो क्षारीय को चुनना तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, C. Option number C right हो जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि पीएच मान में सात से चौदह में हुई वृद्धि किसका प्रतिनिधित्व करता? तो सात से चौदह, यानी सात से चौदह कहने का मतलब सात था चौदह, सात से चौदह में हुई वृद्धि किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो सात से जैसे जैसे ऊपर जाता है अम्लीयता बढ़ता, सात से जैसे जैसे ऊपर जाएगा कहने का मतलब अम्लीयता बढ़ता, और सात से जैसे जैसे नीचे आएगा क्षारीयता, सॉरी सात से ऊपर जाएगा तो क्षारीयता बढ़ता, और सात से जैसे जैसे नीचे आएगा अम्लीयता बढ़ता। तो ऊपर जाएगा तो कहने का मतलब ओ एच माइनस का मान बढ़ेगा, और सात से नीचे आएगा तो एच प्लस का मान बढ़ेगा। एच प्लस बोले तो अम्लीयता, ओ एच बोले तो क्षारीयता। तो यह बोल रहा है कि ओ एच माइनस आयन सांद्रता में कमी, अच्छा एच प्लस आयन सांद्रता में वृद्धि, तो इसमें तो कुछ होगा नहीं, नहीं तो कमी होगा, नहीं तो वृद्धि। एच प्लस वाला का आपको काट देना पहले, क्योंकि इसमें सात से ऊपर जा रहा था कहने का मतलब क्षारीय के बारे, बारे में बात कर रहा है, तो क्षारीय कहने का मतलब ओ एच के बारे में बात कर रहा है, तो एच वाला को आपको चुनना है, ओ एच माइनस आयन सांद्रता में वृद्धि, तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए हम लोग इस वीडियो को यहीं रोकते हैं। और भी प्रश्न है तो जो बच गया उसको हम नेक्स्ट प्रश्न में कराएं। यहाँ देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी प्रीवियस ईयर प्रश्न है, ये नहीं कि आपको कुछ भी हम करा दे रहे हैं, तो सभी प्रीवियस ईयर प्रश्न जो सीधा सीधा आपके पेपर में छपेगा, तो एकदम रट जाना है। तो हम लोग इसको नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए हम लोग इस वीडियो को यहीं रोकते हैं, और चैनल पर नए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका नाम है study number one, study number one. या आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, यहाँ जहाँ आप कमेंट करते हो वहाँ से भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक ज़रूर करें, और वीडियो अगर अच्छा नहीं लगता तो अनलाइक ज़रूर करें। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।